गाड़ी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हो, वो गाड़ी और कोई नहीं बल्कि हमारी प्यारी kia sonet facelift 2024 है। कंपनी ने kia sonet को सबसे पहले 2020 में लॉन्च करा था Hyundai Venue और XUV300 जैसी कॉम्पैक्ट SUVs को टक्कर देने के लिए। ये किया की top three best selling cars में से एक है तो इंडिया की बेस्ट सेलिंग कॉम्पैक्ट एसयूवी की लिस्ट में नाइन्थ नंबर पर आती है। इस गाड़ी के अंदर कमाल के धांसू धांसू फीचर्स मिलते हैं, लेकिन अब कंपनी लॉन्च करने जा रही है गाड़ी का नया रूप यानी kia sonet facelift 2023। अब इसको 2023 बोलना चाहिए या 2024, ये खुद ही आप मेरे को कमेंट में बता देना, क्योंकि इस गाड़ी की लॉन्च डेट दिसंबर और जनवरी के बीच में बता रखी है।
ये गड़बड़ है बाबा।
ये kia sonet facelift की लीक्ड इमेजेस हैं जो कि बिना कैमोफ्लाज के हमारे सामने आई है। अब इसमें हम क्लियरली देख सकते हैं कि ये XUV700 के डिजाइन से थोड़ा थोड़ा सा इंस्पायर्ड है। कहीं ना कहीं इसके अंदर हमको seltos वाला लुक भी हल्का हल्का सा मिलता है, क्योंकि अगर पीछे भी देखेंगे तो जो इसका टेल लाइट डिजाइन है वो कहीं ना कहीं seltos से मिलता है। यूनिक से कटआउट में रियर बम्पर मिलता है इसके अंदर हमको। इसके साथ आगे की तरफ से तो बिल्कुल ही seltos ही लगती है, थोड़ा सा XUV700 के टच के साथ। साइड प्रोफाइल में ज्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, खाली एलॉय व्हील मिल जाते हैं डुअल टोन वाले, मोस्ट प्रोबेबली 17 इंच के आसपास के। इसी के साथ साथ इसके अंदर roof rail, shark fin antenna और तो और इलेक्ट्रिक सनरूफ जैसे फीचर्स में मिल जाते हैं। बट इसके अंदर हमको एक चीज नई देखने के लिए मिल रही है जो कि है एडास, क्योंकि इसके लिए एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। बात करें इसके इंजन ऑप्शंस की तो तीन तरह के इंजन मिलेंगे इसके अंदर हमको। 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड, 1 लीटर का टर्बो चार्ज्ड पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। और भी इसके अंदर काफी अच्छे अच्छे फीचर्स आने वाले हैं, जैसे कि डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और तो और एसी जो कंट्रोल्स होगा वो भी टच बेस्ड हो सकता है।
बाकी टेन टू।
12 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, इसी के साथ साथ डीसीटी ट्रांसमिशन हमको कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल सकता है। तो और रियर विंडोज में यानी पीछे वाले पैसेंजर्स के लिए हमको यहाँ पे सनशेड्स भी मिल सकते हैं। बाकी यही कुछ थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने kia sonet facelift 2023 को अच्छे से देखा है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये 8 लाख रुपए से शुरू हो जाएगी। बात करें इसके लॉन्च डेट की तो मोस्ट प्रोबेबली ये दिसंबर 2023 या फिर जनवरी 2024 के बीच में कहीं पे लॉन्च होगी। उससे पहले भी हो सकती है, हमको कुछ नहीं पता, ये खाली एक्सपेक्टेड डेट्स हैं। सब्सक्राइब कर लो क्योंकि जब भी आएगी हम उस पर वीडियो जरूर बनाएंगे। बाकी वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, keep supporting, bye.